रानी सा अब रानी को अपनी बहु के रूप में एक्सेप्ट करने वाली है। राजावत परिवार की बहु होने के सारे हक भी दिये जाएंगे। वेल ऐसा कोई और नहीं बलकी खुद रानी सा करेंगी। को इस बात का अंदाजा लगने वाला है कि अगर गलती से भी नंदनी की शादी जैसिंग जैसे चाला का अदमी से हो जाती तो नंदनी की पूरी जिंदगी बरबाद थी। अब इसी एहसास ने रानी सा के दिल को कठोर से थोड़ा मुलायम बना दिया है। और यहाँ पर उन्होंने रानी को एक्तोहफा देने के रूप में उसे अपनी घर की बहु सुईकार कर दिया है। तो शो का आने वाला ट्राक होगा बहुत ही जादा धमाकेदार जहां सारे रीती रिवाजों के साथ एक बार फिर से वीर रानी को लेकर राजावत हाउस वापस लोटेगा जहां रानी का खुद धुमधाम से ग्रह प्रवेश करवाया जाएगा। वही दूसरे ओर नंदनी को भी अपनी गलिती का एहसास हो चुका है और इसके लिए नंदनी माफी मांगती हुई नजर आएगी खुद रानी से। यहां हाथ जोड कर रानी के सामने खड़ी होगी नंदनी और उसे माफी भी मांगेगी और धन्यवाद भी कहेगी। थांक यू इस बात के लिए कि जैसिंग से नंदनी की जिंदगी को रानी और वीर ने बचा लिया। तो अब रिश्टे धीरे धीरे सुधर रहे हैं। देखना दिल्चस्प होगा कि कौन सा नया मोर लेती है सीरियल। अपना टाइम भी आयता की कहानी। क्या वाकई में रानी साने रानी को एकसेप्ट कर लिया है अब पिर ये उनका कोई नया खेल है। देखना इंट्रस्टिंग होगा।